नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको pacl india limited की एक लेटेस्ट जानकारी के बारे में बताने वाला हूं। दरअसल दोस्तों आपको पता है, अगर आप pacl के निवेशक हैं या किसी दूसरी कंपनी के निवेशक हैं, आप हमारे चैनल को इसलिए फॉलो करते हैं क्योंकि हम आपको सेबी और सुप्रीम कोर्ट, इसके साथ साथ लोढ़ा कमेटी की जो लेटेस्ट जानकारी होती है वो सबसे पहले आपको प्रोवाइड कराते हैं। ऐसे ही दोस्तों आज मैं आपको टोटल दो अपडेट बता-, बताने वाला हूं, जहां पर आपको पता चलेगा कि pacl india limited में क्या चल रहा है। इसके साथ साथ आपको जानकारी होगी दोस्तों, देखिए एक तो pacl india limited यानी कि pacl कंपनी है और उसके निवेशक हैं, और दूसरी तरफ अगर बात करेंगे सेबी, लोढ़ा कमेटी और सुप्रीम कोर्ट है। तो भाई जो, अ, pacl के लोग हैं, जो pacl india limited के संस्थापक हैं, आप ये कह सकते हैं जो भी उनके मेंबर हैं जिन्होंने pacl india limited का निर्माण किया था, तो दोस्तों इनका जो है केस चलता है सुप्रीम कोर्ट में। तो हर छः महीने के अंदर सुप्रीम कोर्ट में, अ, जो है, अ, एक पक्ष है दोस्तों जहां पर लोढ़ा कमेटी और सेबी और सुप्रीम कोर्ट है खुद ही, और दूसरा जो पक्ष है वो लो-, पक्ष है जो कि, अ, जो pacl india limited का जिन लोगों ने निर्माण किया था या जो उसके मेंबर लोग थे, तो उनकी सुनवाई होती है हर छः महीने में। शायद उसकी जानकारी आपको नहीं मिलती होगी, पर मैं आपको बता दूं हर छः महीने में जो है एक सुनवाई होती है इन सभी लोगों की भी, और इसके साथ साथ हर छः महीने के अंदर जो सेबी है वो भी अपनी रिपोर्ट प्रकाशित करती है, अपनी रिपोर्ट देती है सुप्रीम कोर्ट को भाई कि, अ, जो है सेबी ने कितने लोगों का भुगतान किया है, क्या कुछ है, वो पूरी जानकारी सुप्रीम कोर्ट को दी जाती है। तो ऐसे ही आज मैं आपको एक जानकारी दूंगा जहां पर निवेशकों को पैसा कितना मिल सकता है और जो, अ, pacl india limited की प्रॉपर्टी है वो कितनी सेल की गई है, आगे का क्या प्रोसेस है, क्या जो pacl india limited के निवेशक हैं उनको जो पैसा मिलने वाला है, ठीक है, वो कहाँ से मिलेगा, कैसे कैसे जो है सेबी के पास पैसा आ रहा है। तो एक तो हम वो वाला जो है आर्टिकल उसको डिस्कस करेंगे। दूसरा आर्टिकल बताने वाले हैं दोस्तों कि अभी जो है एक सुनवाई हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, जिसकी जानकारी शायद ही आपको होगी, तो उसकी जानकारी मैं आपको बताऊंगा, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में क्या कुछ हुआ और आगे की जो सुनवाई है वो कब होने वाली है, एक खबर हमारी ये रहने वाली है। तो अगर आप pacl india limited के निवेशक हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और इसके साथ साथ वीडियो को लाइक भी कर दें, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों डायरेक्ट चलते हैं हम अपने कंप्यूटर पर और देखते हैं आज का आर्टिकल। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने है, और आर्टिकल में दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूं, आर्टिकल जो है दोस्तों ये जो डेट आपको देखने को मिलेगी दिसंबर 19 2023 की देखने को मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों ये खबर, मतलब ये जो जानकारी है कब से चल रही है, तो यहाँ पर आप देखेंगे छः दो दो हज़ार बीस से। अब ये मत समझना कि 2020 की खबर है, 2020 की खबर नहीं है, 2020 की वो जानकारी है जिसमें pacl के जो निवेशक हैं जिनको pacl की प्रॉपर्टी बेचकर भुगतान होना था, तो ये खबर उस समय की है। मतलब खबर क्या है कि कंपनी, वो कंपनी जो pacl की प्रॉपर्टी खरीद रही है उसने 2020 में जो है दोस्तों ईओआई, ठीक है, मतलब एक जानकारी दी थी सेबी लोढ़ा कमेटी को और सेबी को कि भाई हम जो हैं प्रॉपर्टी खरीदने वाले हैं, खरीदना चाहते हैं pacl india limited की। तो ये छः दो दो हज़ार बीस से खबर चल रही है, जो कि दिसंबर उन्नीस दो हज़ार तेईस को प्रकाशित हुई है। और इस संबंध में दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे एक ये वाला आर्टिकल देखने को मिलेगा और एक ये वाला आर्टिकल देखने को मिलेगा, टोटल वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम पहले इस वाले पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने दोस्तों ये खबर निकल कर आएगी, जो कि मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये थोड़ा सा प्रोसेस ले रहा है क्योंकि पीडीएफ काफ़ी बड़ा है। अब यहाँ पर देखो नोटिस कब का है, यानी कि पब्लिक को इससे पहले कब जानकारी दी गई थी, तो वो आपके सामने है। और यहाँ पर आप देखेंगे जानकारी थी दोस्तों छः दो दो हज़ार बीस की, ठीक है। अब जानकारी में क्या था कि यही कंपनी जो pacl की प्रॉपर्टी खरीदना चाह रही है, आप, आपको पता है इससे पहले भी मैंने आपको कई बार बताया है कि pacl की जो प्रॉपर्टी है उसकी बोली लगाई जाती है, ठीक है। तो इन्होंने पहले pacl india limited की प्रॉपर्टी खरीदी थी, उस समय बोली लगाई थी, और इन्होंने फिर से जो है आ, सेबी को कहा है कि भाई हम और प्रॉपर्टी खरीदने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप डिटेल में यहाँ पर देख लो, ये जो है आपको पेज देखने को मिलेंगे, यहाँ पर बहुत सारे पेज हैं, यहाँ पर सीरियल नंबर देखने को मिलेगा, और ये जो है कॉपी ऑफ रिसीव जो है वाइड लेटर डेटेड, ये डेट है कि भाई इस इस तारीख को जो है हमने जो है लेटर दिया है, किसको, सेबी को। यहाँ पर आप देखो नीचे पूरा का पूरा डेट देख, देख लो। और ये एक बहुत बड़ी फाइल है, ठीक है, कितने की, 411 पेज की फाइल है, जो कि आप देखेंगे उन्नीस बारह दो हज़ार तेईस में ये जो है प्रकाशित हुई है सभी लोगों को बताने के लिए, ठीक है, pacl के निवेशकों को और सभी लोग जो pacl से जुड़े हुए हैं उनको बताने के लिए सेबी ने जो है ये प्रकाशित की है, ताकि आप लोगों को पता चल सके। अब चलिए दोस्तों नीचे करेंगे बात। यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी डिटेल देखने को मिलेगी। नोडल ऑफिसर कम जो है यहाँ पर secretary honourable justice retired R M Lodha committee है in the matter of PACL India limited security and exchange board of India, यानी कि सेबी आ गई। इनका पूरा एड्रेस आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा pacl लैंड ऑफर, ठीक है, जो कि मैंने आपको बताया कि pacl की जो प्रॉपर्टी है उसको बेचने के लिए प्रपोजल यहाँ पर मिला है, परचेस यहाँ पर आप देखेंगे पूरी की पूरी यहाँ पर आपको नंबर देखने को मिल जाएगा इनका, ठीक है, प्रॉपर्टी का जो नंबर है, और यहाँ पर आपको जानकारी देखने को मिलेगी। और ये कर्नाटका की ज़मीन है, ठीक है। और आगे मैं थोड़ा सा बताने वाला हूँ, यहाँ पर आप देखें एक बड़ी फाइल है, आप थोड़ा सा देख कर चलेंगे। अभी यहाँ पर आप देखें बताया गया है कि भाई इस तारीख में जो है पहले सुनवाई हुई थी और ये जो है सबको सुप्रीम कोर्ट की देखरेख में हो रहा है। और इससे पहले बताया गया है कि भाई यहाँ पर जो है बाकी ज़मीन राजस्थान की भी थी, ठीक है, जो इससे पहले जो है बेची गई है, जयपुर की है, राजस्थान, यहाँ पर आप देखेंगे सब जो है मेंशन यहाँ पर ऑलरेडी इन्होंने कर रखा है। नीचे आएंगे, थोड़ा सा और नीचे आएंगे, देखो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिटेल है, यहाँ पर डिटेल दी गई है कि भाई कितने की प्रॉपर्टी है। तो फिलहाल तो यहाँ पर आप देखेंगे एक प्रॉपर्टी यहाँ पर बताई गई है तीन लाख पैंतालीस हज़ार रुपये की, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर ये अटैच्ड है और नीचे आकर आप और भी कुछ देखेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा और मैं आपको नीचे करता हूँ ताकि सही से समझ में आए। ये देखो इनकी यूनिट है, इतने हेक्टेयर प्रॉपर्टी है, कहाँ कहाँ पर है वो सारी डिटेल इन्होंने दी है। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तभी आप समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप देखें दोस्तों ये पूरी की पूरी जानकारी है। ये अभी क्या है, ये रेट है चार लाख पचहत्तर हज़ार दो सौ, अलग अलग प्रॉपर्टी है, अलग अलग रेट आपको देखने को मिलेगा।
तो यहाँ पर आप देखें सब कुछ बताया गया है, 150 करोड़ रुपए सबमिट है। यहाँ पर आप देखेंगे तो पूरी डिटेल है। अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होने का, पर अभी आएगा, पाँच मिनट आप जरा थोड़ा समझें। यहाँ पर आप देखें दोस्तों, ये कौन सी है, rich United infrastructure private limited. ये वो कंपनी है जो pacl india limited की प्रॉपर्टी खरीद रही है, ठीक है। इनका ये मोबाइल नंबर है, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, कभी इस पर कॉल करने लगो। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देखने को मिलेगी, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर आओ, फिर से वही डिटेल देखने को मिलेगी pacl की प्रॉपर्टी की। थोड़ा नीचे आएंगे, बहुत बड़े फाइल है तो इसलिए आप थोड़ा समझ कर चलें। अब यहाँ पर देखो क्या बताया गया है, इकाई दाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़, ये पच्चीस करोड़ रुपये आगे दोस्तों। यहाँ पर देख रहे हो पच्चीस करोड़ रुपये, और पच्चीस करोड़ रुपये का पंद्रह परसेंट ऑलरेडी ये जो कंपनी है वो सेबी को दे चुकी है, तीन करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए, ठीक है। ये आप यहाँ पर देखेंगे और यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देखने को मिलेगी। और जो टोटल एरिया था वो तेरह सौ पचास स्क्वायर फीट ये ज़मीन थी जिसकी वो जो है ये पैसा जो है उस समय मिला था सेबी को। और नीचे आएंगे और कुछ आपको देखने को मिलेगा, देखो आप नीचे आओ, नीचे आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देखने को मिलेगी, चेक नंबर वगैरह है, ठीक है। तो ये एक बड़ी फाइल है, ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता होना चाहिए। तो देखो ये सारे के सारे वेंडर हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये सारे के सारे वेंडर आपको देखने को मिल जाएंगे, कितनी प्रॉपर्टी है वो देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर आए तो इस फाइल को, ठीक है, अभी फ़िलहाल मैं बंद कर देता हूँ। और इसकी जो दूसरी पेज है इसको पर हम क्लिक करते हैं, ठीक है। ट्वेंटी नाइन एंटिटी है, इसमें देखेंगे तो इसमें क्या है दोस्तों, थोड़ा सा और अच्छे से आपको समझ में आएगा। अभी यहाँ पर आप देखें, अब समझ में आने लगेगा सब कुछ। देखो rich United infrastructure private limited है, ठीक है। मोबाइल नंबर ये है इनका, ये कंपनी का है भाई, इस पर कॉल मत करियो, कभी इस प्रकार का आप परेशान हो जाओ। तो ये उस कंपनी का नंबर है जो pacl की प्रॉपर्टी खरीदना चाहती है, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर इनके ऑफिसर के आपको नंबर देखने को मिलेंगे। और देखो यहाँ पर बताया गया है कि ये जो कंपनी है जो pacl की प्रॉपर्टी खरीदना चाहती है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखो थोड़ा सा और नीचे आएंगे, इन्होंने पंद्रह परसेंट यानी कि टोटल जो ऑफर है वो है बत्तीस लाख साठ हज़ार रुपये का, ठीक है। जो नई प्रॉपर्टी बिकेगी बत्तीस लाख साठ हज़ार का ऑफर है, इसका पंद्रह परसेंट ऑलरेडी ये जमा कर चुके हैं चार लाख नवासी हज़ार रुपये सेबी के पास, ठीक है। तो ये जो पैसा ऑलरेडी आया है ये आप लोगों को मिला है, क्योंकि अभी आपको पता है निवेशकों को उन्नीस हज़ार रुपये तक की पेमेंट हो भी रही है और मिली भी है, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देखने को मिलेगी। तो ये काम चल रहा है, नीचे आकर आप देखेंगे, देखो ये एक और कंपनी आ गई, यहाँ पर देखेंगे तो ये इनका एड्रेस है, इससे कोई लेना देना नहीं है निवेशकों का, ये फर्स्ट पार्टी सेकंड पार्टी है, ठीक है। जो और यहाँ पर आप आएंगे पूरी डिटेल देखो, यहाँ पर सब कुछ बताया गया है कि ऑफर वैल्यू पर हेक्टेयर, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो देखेंगे काफ़ी लाखों करोड़ों रुपए में वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो वही पार्टी है, फिर अलग से दूसरी कंपनी आ गई, क्योंकि अलग अलग कंपनी जो है pacl की प्रॉपर्टी खरीद रही है, उन सभी की जो है यहाँ पर डिटेल आपको देखने को मिलेगी। चलिए यहाँ पर आपको वो साई देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और ये कर्नाटका की प्रॉपर्टी है जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बताई है, हैदराबाद वगैरह की, तो ये उधर की प्रॉपर्टी है। और यहाँ पर आप आएंगे, थोड़ा सा और मैं नीचे कर देता हूँ, थोड़ा सा नीचे नीचे नीचे, बहुत बड़ी फाइल है, मैं लास्ट में लेकर चलता हूँ।
अभी थोड़ा वेट करो, 230 पेज है, ठीक है। तो डाटा संबंधी यहाँ पर जानकारी आपको देखने को मिलेगी, यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी, ठीक है। देखो बिड अमाउंट कितनी है यहाँ पर देखो, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़, ठीक है, छः करोड़ दस लाख पचास हज़ार रुपये यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बताया गया है कि पिचासी परसेंट वैल्यू जो है वो देने वाले हैं, जो कि करोड़ों रुपए में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो ये सारी की सारी वैल्यू है। अब देखो क्या है कि मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, इसको बंद कर देते हैं फिलहाल, ये वाला बंद कर दिया और ये हम यहाँ पर जो है बंद कर देते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको एक और जानकारी दे दूँ, एक और नोटिस है दोस्तों फिलहाल यहाँ पर देख लो, ये क्या नोटिस देखने को मिलेगा, security and exchange board of India. देखो वो मैंने जो पहली वाली जानकारी आपको दी थी, ये वाली जानकारी दी है, ये वो प्रॉपर्टी है जो pacl की और प्रॉपर्टी, नई प्रॉपर्टी, पुराने ही जो इनके ग्राहक हैं जिन्होंने पहले pacl की प्रॉपर्टी खरीदी थी, वो ही pacl की दूसरी प्रॉपर्टी खरीदने में इच्छुक हैं, ठीक है। ऐसे में वो पंद्रह परसेंट ऑलरेडी दे चुके हैं और बाकी का जो पैसा है वो सेबी को मिलने वाला है, जो कि करोड़ों रुपए में है। और आने वाले समय में दोस्तों ये प्रॉपर्टी बेची जाएगी और इसका जो पैसा है वो निवेशकों को मिलेगा। कब मिलेगा ये कमेंट्स मत करना, क्योंकि मैं सिर्फ आपको जानकारी प्रोवाइड कराता हूँ। बहुत से लोग ये कमेंट्स करते हैं कि सर हमें पैसा नहीं मिल रहा है, प्लीज़ हेल्प। तो देखो हम हेल्प नहीं कर सकते हैं, हमारा मकसद है, हमारा जो जानकारी है उस जानकारी को आप तक पहुंचाना है, यानी कि जो भी हमें आर्टिकल मिलते हैं, जो जानकारी मिलती है वो आप तक पहुंचे, आप जागरूक रहें, आपको सही जानकारी मिल पाए, सेबी में क्या चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में क्या हो रहा है, लोढ़ा कमेटी में क्या हो रहा है, ठीक है। पैसा मिलना ना मिलना, कितना समय लगेगा, वो सब सुप्रीम कोर्ट और सेबी और लोढ़ा कमेटी पर डिपेंड करता है। बाकी जो लोग हैं वो अपना प्रयास कर रहे हैं आप तक जानकारी पहुंचाने की और आप आगे जानकारी देने की, ठीक है। अभी यहाँ पर समझो कि मैं क्या बताने वाला हूँ। मैंने आपको बताया था एक खबर जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दी कि बहुत सारी करोड़ों रुपए की जो प्रॉपर्टी है वो pacl की सेल होने वाली है, उसका पैसा धीरे धीरे निवेशकों को मिलेगा। हो सकता है अगली बार आपको जो है पैसा वो उन्नीस हज़ार से ऊपर पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार मिल जाए, ठीक है, वो देखने वाली बात है। एक और आपको मैंने बताया कि भाई सुप्रीम कोर्ट में जो पक्षदार हैं pacl india limited के, pacl india limited के जो मालिक लोग हैं, जब वो ग्रुप है वो भी तो केस लड़ रहा है, तो ऐसे में जो केस लड़ते हैं हर छः महीने में उनकी भी सुनवाई होती है। तो उसका ये आर्टिकल है, आप देखो दोस्तों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे ये आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा और इसकी जो डेट है वो पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस, यानी कि पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस को दोस्तों सुनवाई हुई थी, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे आप दो the matters were called on for hearing today, ठीक है। तो इस तारीख को सुनवाई हुई। यहाँ पर आप देखेंगे आपको देखने को मिलेगा होनेबल जो है justice Beela Trivedi and honourable mister justice Satish Chandra Sharma, ठीक है। यहाँ पर आपको ये अपील करने वाले देखने को मिल जाएंगे। तो एक बहुत ही लंबी लिस्ट है इनकी भी, बीस सौ, तीस सौ, पचास सौ लोग हैं जो कि pacl के पक्ष में हैं। तो ये सारे के सारे भाई केस लड़ रहे हैं और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट है जो कि सुनवाई कर रहा है और सेबी एंड लोढ़ा कमेटी जो है एक तरफ देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये है। अब यहाँ पर देखो इनकी सुनवाई के बाद क्या हुआ। अब देखो आपको बताया हर छः महीने में सुनवाई है, तो आज का तो केस है नहीं। अब कंपनी मानकर चलो 2014 में के आसपास बंद हुई थी, तो 2014 से केस चल रहा है। तो ऐसा नहीं है कि जो pacl india limited के मालिक लोग हैं या जो बाकी लोग हैं वो हाथ हाथ रख के बैठे हुए हैं, उनकी भी कोशिश है कि भाई हम जो है केस में मजबूती से आगे आएँ और भलाई भाई हम आ, हमारी कंपनी बंद हो गई कोई बात नहीं, पर जो निवेशकों का पैसा है वो कम से कम मिल जाए, इसीलिए केस भी चल रहा है, ठीक है। तो आपको धैर्य बनाकर रखना पड़ेगा। अभी यहाँ पर देखें जो दूसरी सुनवाई होने वाली है वो कब होगी इनकी, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी तेईस जनवरी 2024 को दोस्तों फिर सुनवाई होने वाली है, ठीक है। तो ये सुनवाई अगली डेट दी गई है, अब इस डेट में क्या होगा वो तभी पता चलेगा। हालांकि मैं आपको बता दूं ये सिर्फ डेट निकल कर आती है कि भाई ये सुनवाई चल रही है सुप्रीम कोर्ट के बीच और बाकी जो सदस्य हैं उनके बीच क्या मतलब जानकारी निकल कर आती है, क्या कहा जाता है क्या नहीं कहा जाता है, वो पब्लिक में जो है डिटेल उसकी नहीं आती है, पब्लिक में कोई जानकारी नहीं आती है। बस उतनी जानकारी आती है कि केस चल रहा है, इस तारीख को सुनवाई है, बस इतना ही पता चलता है। तो दो खबर हैं जो कि मैंने आपको बताई कि अगली सुनवाई जो है तेईस जनवरी 2024 को होगी, इसका आप वेट करें, चैनल पर बने रहें, जो भी जानकारी होगी वो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। और फिलहाल दोस्तों आपको ये जानकारी जो मैंने दी है कि करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी सेल होने वाली है और इसका सीधा जो लाभ है वो निवेशकों को होने वाला है, क्योंकि ये पैसा कहीं ना कहीं निवेशकों को मिलेगा। तो फिलहाल ये आर्टिकल था, आर्टिकल पसंद आया हो, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कंजूसी बिल्कुल ना करें और दोस्तों को शेयर भी कर दें जो pacl india limited के जुड़े हुए हैं, उनसे भी कहें चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।